नमस्कार, मैं Nayan Roy, the Quiry dot com. फिलहाल अभी मुंबई में हूँ। छब्बीस ग्यारह करने आए, फिर मिल गए। बहुत बड़ा ट्रेड यूनियन लीडर है मिस्टर पीएम वार्तक, सी टू का मुंबई का जो सेक्रेटरी जनरल है। देश के परिस्थिति के बारे में, देश क्या चल रहा है, महाराष्ट्र में क्या परिस्थिति है, सब कुछ सुनेंगे उनके साथ। वार्तक साहब, पहले स्वागत अभिनंदन आपको। का काफ़ी लंबा सफ़र है आप लोगों का, 2024 में आ रहा हूँ, इसलिए मैं आ रहा हूँ जे इंडिया जोट के साथ, इंडिया जोट के काफ़ी लड़ाई गंभीर तक होगा, आप लोग बता रहे क्या क्या इसका फ्यूचर क्या है, इसमें आपके साथ जो जो पार्टी है पता नहीं बीच में बिखर जाए।
ऐसा होना संभव नहीं है। जो इंडिया के अंदर अभी जो पार्टी है वो समझ चुकी है कि इस देश के अंदर का जरा फैसिज्म जो है उसको जरा ख़त्म करना होगा तो बाकी छोटे मोटे जो अपने अंदर जो सवाल है उसको बाजू रख के हमको इकट्ठा आना पड़ेगा और उसके लिए इंडिया बनी है और इंडिया के अंदर इतने सारे पक्ष, नेशनल पक्ष भी है और छोटे छोटे जो स्टेट के अंदर जो पक्ष है वो भी इकट्ठा आए। और तो ऐसा उसके अंदर से कोई बिगड़ना इतना कोई आसान नहीं है और ऐसा होगा नहीं कि लोगों को ये समझ चुका है कि इस फैसिज्म को ख़त्म करना होगा और मोदी की राजवट को ख़त्म करना होगा, बीजेपी को ख़त्म करना होगा, तो अपने को इकट्ठा होकर उस ये लड़ाई को आगे लेके जाने पड़ेगा। और चौबीस का जो मार्च के अंदर इलेक्शन होने वाला है उस इलेक्शन के अंदर इंडिया को जीतना पड़ेगा।
वर्तक साहब, सबसे बड़ी बात यही है, महाराष्ट्र में जहाँ पर हम देख रहे हैं इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट काफ़ी हुआ नहीं, जहाँ पर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट की उस कई साल से अभी सूखा पड़ा हुआ है, कृषक आत्महत्या आपने देखा होगा, नासिक से आप लोग रैली किया था, मगर what is the situation, अभी क्या परिस्थिति चल रहा है?
सवाल ऐसा है, <clears throat> Maharashtra के अंदर खास करके अब तक जो राज कांग्रेस के हाथ के अंदर रहा है और इसके बाद वो कई टाइम के अंदर शिवसेना बीजेपी के हाथ के अंदर चले गए। इस सिचुएशन के शिवसेना बीजेपी के अंदर जाने के बाद और कांग्रेस के बाद बहुत बड़ा फर्क पड़ा, ऐसा नहीं है। सवाल ऐसा है कि महाराष्ट्र के अंदर जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पहला हो हुआ था, अभी गए दस पंद्रह साल के अंदर बड़ा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं है। एग्रीकल्चर के बारे में जब बताया जाएगा, खाली बताया जाता है ऐसा कि हम लोग बहुत बड़े काम कर रहे हैं, बहुत बड़ा हम लोग डैम बांध के किसानों को पानी दे रहे हैं, लेकिन सही मायनों में महाराष्ट्र के अंदर किसानों की हालत बहुत बुरी है कि काफ़ी लोग आत्महत्या कर चुके और आत्महत्या का रेशो बहुत ज़्यादा है महाराष्ट्र के अंदर। और उसका कारण भी है कि जो भी कपास ले लो, धान ले लो, चावल ले लो, गेहूँ ले लो, उसको जो एमएसपी मिलना चाहिए, मिनिमम प्राइस मिलना चाहिए, वो मिलता नहीं है। और सरकार, महाराष्ट्र की सरकार भी खाली बताती है कि हम ये कर रहे हैं करके, हम अभी सभी किसानों का कर्जा माफ़ कर रहे हैं। सही मानों में ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। जो कुछ थोड़े लोग को कर्जा माफ़ हुआ होगा, लेकिन जिधर लाखों से किसान का कर्जा है, आज वो कर्जा माफ़ नहीं होता है। और उसके वजह से ये, और महाराष्ट्र के अंदर बार बार सूखा गिरना, विदर्भ के अंदर, मराठवाड़े के अंदर बारिश के वजह से भी वेकेट वेकेशन बारिश नहीं गिर के अभी बारिश मुंबई के अंदर बड़ी हो रही है, महाराष्ट्र के अंदर हो रही है, उससे बहुत बड़ा तकलीफ होने वाला है महाराष्ट्र के अंदर। और जब ये सरकार के पास, आज जो सरकार है महाराष्ट्र की, किसकी सरकार? ट्रायंगल सरकार है। एक तो बीजेपी है, दूसरे तो शिंदे गट शिवसेना है, और तीसरे अजित पवार का राष्ट्रवादी गट है। ये तीनों के ट्रायंगल के ऊपर सरकार चली है। हम तीन खंबे की सरकार बोलते हैं इसको। और इसके अंदर कोई ऐसा यूनाइटेड कोई डिसीजन होता है ऐसा नहीं, हर लोग अपना अपना बातें रखते हैं, अपना अपना पॉलिटिकल बात रखते हैं, लेकिन किसानों का या मजदूरों का कुछ आगे करना चाहिए, ऐसा करने का इनके अंदर ये नहीं, बोल बात बहुत करते, हम भी जब भी मोर्चा निकलते, सब कुछ करते, उनसे मिलते, हम करने वाले सकारात्मक हम बात करेंगे, लेकिन असल में उसका इम्प्लीमेंटेशन वो करते नहीं। और उसके लिए ये सरकार जो है, आज की सरकार है, दो हज़ार दो हज़ार चौबीस का जो इलेक्शन होगा उसके बाद वो रहेगी नहीं। ये तो सही बात है, हंड्रेड परसेंट सही है कि वो रह, रहने वाली नहीं है करके।
सब जी, जहाँ पर सत्ता की बात है, जहाँ पर गदी की बात है, हर आदमी जब एक एजेंडा लेके लेके आते हैं जे हम किसान के लिए वो करेंगे, इंडस्ट्री के लिए वो करेंगे, जो लेबर क्लास के लिए वो करेंगे, मगर बाधा बाधा रह जाते हैं।
ये सवाल ऐसा है कि हर जो पार्टी वो अपना जाहिरनामा तो करती है, डिक्लेरेशन तो करती है, इंडिया भी डिक्लेरेशन करेगा। यहाँ जहाँ महाविकास आघाड़ी है जिसके अंदर शिवसेना है, राष्ट्रवादी है और कांग्रेस है, ये तीनों का मिलके महाआघाड़ी का सरकार था पहला, दो साल चलाया कोरोना के टाइम में, अच्छी सरकार चलती थी, अच्छा कुछ होता था। लेकिन सवाल है बीजेपी का एक एजेंडा रहा है पूरा देश के अंदर कि किधर भी ऐसी सरकार होगी तो इस सरकार के लोगों को तोड़ना, उनको घुसपैठ लेके पैसा देकर उसको खरीदना और वो सरकार को गिराना। वैसा ही महाआघाड़ी का सरकार को गिराया गया का शिवसेना के अंदर दो भाग करके एक एकनाथ शिंदे को अलग किया, उद्धव ठाकरे जो अलग हो गए, और उसके वजह से ये सवाल इधर खड़ा हो गई। और बाद में राष्ट्रवादी को भी ये लोग ने तोड़ा और राष्ट्रवादी के भी दो भाग किए, और इसी तरह से वो आज ये सरकार चला रहे हैं। लेकिन सही मानों में ये सरकार किसी को भी पसंद नहीं है, ये सही परिस्थिति है।
सब जी, जहाँ पर पॉलिटिकल आइडियोलॉजी की जहाँ पर बात होता है, लेफ्ट की एक अपना अलग ढांचा भी है, अंदाज़ा भी है। वास्तव के ज़मीन के ऊपर अब लोग बात करते हैं, किसान के साथ मजदूर के साथ, लेबर क्लास के साथ आप अपना आप जुड़े रहते हैं। मगर जिस पार्टी से बात कर रहा है, जो इंडियन अलायंस में जो है, उनके उनके अंदर फैसिज्म है, फैसीवाद भी है। फिर भी इतना करप्शन आप, आपको पता होगा इंडिया जोट में जितने जितने नाम आ रहा है, बंगाल चाहे बंगाल के आप बताइए, कम से कम ममता बनर्जी के अगेंस्ट में काफ़ी करप्शन का मतलब टेट को लेकर, एसएससी को लेकर जेल में हिरासत में मंत्री लोग हैं, फिर भी पॉलिटिकल सत्ता के लिए आप लोग कर
पॉलिटिकल सत्ता के लिए हम लोग नहीं कर रहे, ये गलत तरीका है। हमें मालूम है कांग्रेस ले लो, ममता बनर्जी ले लो, और कई लोग ले लो, बीजेपी तो करप्ट है ही है, सौ टक्का करप्ट है। जिसने जो चौदह का इलेक्शन किसके ऊपर जीता वो लोग ने, क्या किस देश के अंदर कांग्रेस ने इतने घोटाले किए, हजारों कोटी घोटाले किए, और इस घोटाले को हम ख़त्म करना होगा तो बीजेपी को चुन के दो, मोदी को चुन के दो, तो करप्शन देश के अंदर से ख़त्म हो जाएगा। और इसको लोगों को देखे कि करप्शन ख़त्म करने वाले कोई मोदी आ रहे तो उसको चुना के दिया 2014 में। लेकिन नौ साल के अंदर हम लोग ने क्या देखा, करप्शन तो बढ़ गया। आप पहला तो लोग लेते नहीं थे, आज ओपन में लेने लगे पैसा। इसका मतलब ऐसा है कि करप्शन आज इस देश का, पूरा देश के अंदर एक करप्शन हमें लगेला एक बीमारी है, और ये हमारे देश के अंदर है। लेफ्ट छोड़ के ऐसा कोई भी है ही नहीं कि जिसके अंदर करप्शन का ये नहीं है करके। तो ऐसे हालत के अंदर हमें करप्शन एक एक जगह में है, लेकिन इसके पहला इस देश के अंदर जो हम लोगों ने संविधान बनाया 1950 के अंदर बाबा साहेब अंबेडकर ने अध्यक्ष के अंदर ये एक संविधान बना, और ये संविधान दुनिया के अंदर सबसे बड़ा अच्छा संविधान करके इसको माना जाता है।
उस ढांचा को भी तोड़ दिया।
इस ढांचा को तोड़ने का काम अभी किया वो लोग ने, ढांचा को बहुत अच्छे से तोड़ दिया। और उस संविधान को जब नहीं बचेगा, वो संविधान ही जब नहीं बचेगा तो इस देश के अंदर फैसिज्म आ जाएगा। क्या
आप आप एक चीज़ मानते हैं साहब जी, 2024 में राम मंदिर का इनाग्रेशन इनाग्रेशन होगा, जहाँ पर मेरुकरण की बात होता है, राजनीति का जहाँ पर बात, 24 में मोदी जी राम मंदिर को लेकर आगे बढ़ सकता है।
देखो, जहाँ तक राम मंदिर का इनाग्रेशन करने का इश्यू है, बाईस जनवरी को होने वाला है, ऐसा डिक्लेरेशन हुआ है। हमको इसके खिलाफ तो नहीं है, समझा। हमको राम का मंदिर नहीं होना चाहिए, ये नहीं, हमारा खाना ऐसा ही, सिर्फ इस देश धर्म के ऊपर नहीं चलेगा। इस देश के अंदर सभी धर्म को समान अधिकार आपको देना पड़ेगा, समझा। सभी, हाँ, ये सब इससे आपको बाजू में रखना पड़ेगा।
जात पात राजनीति से दूर होना चाहिए।
हर एक अकल उधर भी अयोध्या में भी मस्जिद का काम चालू है, जिनको जगह दिया है उधर मस्जिद बनेगा तो वो भी कल उठ के ऐसा ही इशू आ जाएगा। हमें आप राम मंदिर का इलेक्शन करो, लेकिन आप क्या राम मंदिर का,
नहीं, बीजेपी का हिंदू लाइन तो हिंदुत्व है ना, हिंदुत्व है।
इसलिए बीजेपी का लाइन जो है, हिंदुत्व का लाइन है, और अभी 22 जनवरी को जो वो लोग इनाग्रेशन कर रही है, उसका पीछे 2024 मार्च के अंदर होने वाला जो इलेक्शन है, उसके अंदर हिंदू वोट को अपने साथ लेने का एक सब्जेक्ट है, उसके अंदर विषय है, और उसके लिए वो इतना गया, अभी भी मंदिर पूरा तैयार नहीं हुआ, लेकिन
मतलब आप बोल रहे आप बोल रहे हैं मंदिर को लेके चौबीस इलेक्शन में सेंटिमेंट खड़ा कर सकते हैं।
यस डेफिनेटली वो करेगा ही, और उनका ये रहेगा वो इसका ये इशू लेके क्या हम, हम राम मंदिर के खिलाफ नहीं है। राम मंदिर होता है लोगों का सेंटीमेंट होगा, लोग राम मंदिर में जाएगा, हर मंदिर में जाता है। इस देश के अंदर लाखों मंदिर है, एक मंदिर नहीं है, भगवान तो सब जगह में एक ही रहेगा। तो फिर भी सेंटीमेंट से कई लोग का, कोई इधर जाएगा, कोई दरगाह जाएगा, कोई गुरुद्वारा जाएगा, ये सब अपने अपने जगह पे जाएगा। उनका सेंटीमेंट को हमको हर्ट करना हम नहीं चाहते, हम लेफ्ट करके तो हमको हर्ट नहीं करना है, उनको ज़रूरत नहीं है उनका सेंटीमेंट उनके पास, लेकिन वो मुद्दा लेके राजकारण के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर वोट मत मांगो।
अरब सागर में इतना लहर होता है, इस लहर में आप लोग इंडिया जोट है, अब तरीक पार कर सकते हैं?
देखो, हर चीज़ जब हम हर जो लोग जो बनाते हैं तो ये दिमाग के अंदर रखे के बोलते कि हमको इसको पार करना ही। वैसा इंडिया ने जब भी बनाया गया तो वही है कि 24 का इलेक्शन के अंदर हमको मोदी को हराने का ये नया हमको बाप पूरी करने और देश के अंदर दोबारा लोकशाही का, डेमोक्रेसी का हमको स्थापना करना है। जो आज जो जो ख़त्म हो रही है और पूरा जो मीडिया, जो गोदी मीडिया है, जिस गोदी मीडिया को वो लोग ने करोड़ों रुपए दे के रिलायंस अंबानी के हाथ के अंदर, अदानी के हाथ के अंदर जो दिया है, और आज उनको जो चाहिए वही वो लिखते हैं, बाकी कुछ लिखता नहीं। बाकी छोटे छोटे जो लोग हैं वो सोशल मीडिया से लिखते हैं, लेकिन जनरल मीडिया जो है, गोदी मीडिया, वो तो मोदी के साथ ही है।
मेन स्ट्रीम के मेन स्ट्रीम मीडिया बता रहे हैं ना?
हाँ, मेन स्ट्रीम मेन स्ट्रीम मीडिया जो आज सरकार के साथ है, और वो सरकार ने उनको खरीद करके रखा है कि अदानी ने पूरा चैनल खरीद करके रखा है, अंबानी ने पूरा चैनल खरीद करके। तो ये सब इसके अंदर लोगों के सामने टीवी के अंदर से रोज रोज वही बोलना। देखो हिटलर के टाइम के अंदर गो, गोबल ने क्या किया, एक झूठ दस टाइम बोलने के बाद लोग सच मानते थे। ऐसा ये आज टीवी का चला है, मेन स्ट्रीम जो मीडिया का चला है, वो झूठ बोलते बोलते वो लोग मानेगा, ऐसा उनके दिमाग के अंदर। और उसके लिए आप हम लोग ने देखा है कि जो भी मीडिया सरकार के खिलाफ बोलता है उनको तो अंदर डाल दे, डाल देता है और उसके ऊपर देशद्रोह का ये भी लगा, आरोप भी लगता है।
अंदर में डाल देते हैं।
तो देशद्रोह तो अभी कुछ रहा नहीं। जो उठाएगा जो उनके खिलाफ है, सरकार के खिलाफ जो बोलता है, मोदी के खिलाफ जो बोलता है, वो देशद्रोही है, ऐसा उनका साफ कहना है।
अंत मेरा, मैं अंत करता हूँ। अंत में एक सवाल है। पीएम वार्तक साहब, आप सी टू का मुंबई में सेक्रेटरी जनरल है। भविष्य क्या है देश की?
क्या काय का भविष्य आपको?
देश के भविष्य आने वाले के लिए।
देखो, देश का भविष्य सुधारने के लिए, देश के भविष्य के अंदर ऐसा ही चलते रहा और फैसिज्म आया तो इस देश के अंदर की जो लोकशाही हम लोग ने सेवेंटी फाइव इयर्स के पहला भगत सिंह के ऐसे लोगों का जो हुतात्मा हो गए, भगत सिंह ले लो और जो सब जो हो गए, सब लोग ने जो किया और देश के अंदर का ये राज हम लोग ने आसानी से जो आज़ाद किया इस देश को 47 के अंदर, जिसके अंदर सब लोग का हाथ है, जिसके अंदर मुस्लिम भी थे, हिंदू भी थे, सिख भी थे, सब लोग थे। तभी कोई ऐसा नहीं था क्या जिसने स्वातंत्र के लिए एक सवाल है कि जो आज लड़ते हैं वो उसके अंदर कोई नहीं थे। आज जो, जो राज कर रहे थे,
2014 से 2024 तक जो अभी साल चल रहा है, ख़त्म कर दिया क्या मोदी जी ने? आपने बता रहा है।
नहीं, खत्म करने का मतलब ये दस साल उन्नीस
मतलब डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स.
डेमोक्रेसी को काफ़ी हद तक उसने प्रॉब्लम किया है और काफ़ी हद तक उसको धक्का दिया है डेमोक्रेसी को। आज लोग भी ओपन में बोलते हैं इस देश के अंदर कौन सी लोकशाही है, हम बोल नहीं सकते, हम कुछ सरकार के खिलाफ बोले तो हमको नोटिस मिलता है, इस तरह का सब चलता है।
Thank you, thank you join us mister PM Vartak, C two जो ट्रेड यूनियन है मुंबई का उन्होंने जनरल सेक्रेटरी है, उन्होंने बताए, वक्त बताएंगे इंडिया जोट कैसे मजबूर पकड़ लेते हैं। अरब सागर में जो जो लहर होता है, लड़े लहर में तरी पार करना काफ़ी मुश्किल है। लड़ाई अभी जो है फैसीबाद के अगेंस्ट में लड़ाई है, फैसीबाद के अगेंस्ट लड़ाई है, फैसीबाद के अगेंस्ट लड़ाई है। जहाँ पर कृषक की बात है, जहाँ पर हक की बात है, बुनियादी तौर पे उन्होंने मिल, उनको मिलते नहीं है, इसके कारण मोदी जी हैं। तो इस लड़ाई में, महाभारत युद्ध में पीएम वर्तक साहब, जिन्होंने सीटू का नेता, बहुत बड़ा लीडर है, उनका जो भावना है, ये करप्शन है, कुछ स्टेट रीजनल पार्टी में करप्शन है, मगर उस करप्शन अभी छोड़ दीजिए। अभी लड़ाई नरेंद्र मोदी जी को हटाने के लिए उन लोग इकट्ठा भी हुआ, इकट्ठा हो चुका है। इकट्ठा कैसे रहेंगे अभी 24 तक इलेक्शन से पहले बता सकते हैं इंडिया जोट कैसे कौन सा पथ में जा रहा है। नमस्कार, मैं नयन राय, मुंबई।